नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका नए वीडियो में। यह हम सभी जानते हैं कि मनी प्लांट घर में लगाना शुभ माना जाता है। वास्तु के अनुसार अगर हम इस पौधे को घर में लगाते हैं तो इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, धन का आगमन होने लगता है और परिवार के सदस्यों में हमेशा प्रेम बना रहता है। आखिर ऐसा क्यों होता है, आज इस विशेष जानकारी के बारे में मनी प्लांट से जुड़े रहस्य समझाने वाला हूँ। तो ध्यान से सुनिएगा कि मनी प्लांट घर में किस दिशा में और किस जगह लगाना चाहिए और किस जगह मनी प्लांट भूल से भी नहीं लगाना चाहिए और मनी प्लांट से संबंधित और भी बहुत से टोटके बताऊंगा, जिसको करने से आपको अपने व्यवसाय में लाभ होने लगेगा और जो शुभ घटनाएं हैं आपके जीवन में घटने लगेगी। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। वास्तव में ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें हम नज़रअंदाज कर देते हैं। अगर हमें भाग्य में बढ़ोतरी चाहिए और घर में सुख शांति बनी रहे तो क्यों ना हम इन चीज़ों को अच्छे से लगाएं जो वस्तुएं एनर्जी को कैच करती है। इसलिए इनको सही स्थान पर लगाना और सही दिशा में लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि इन्हें आप जहाँ भी लगाएंगे उनका असर अच्छा या बुरा दिखने को मिलेगा और हम गलत दिशा में अगर रख देते हैं इन्हें तो निश्चित रूप से नेगेटिव एनर्जी को कैच करेंगे और आप तक फैलाएंगे। घर में शुभ होने की जगह अशुभ होने लगेगी और इसका गलत असर हमारे परिवार पर पड़ेगा। तो दोस्तों, सबसे पहले बता दूं कि नर्सरी से लाया हुआ मनी प्लांट उतना असर नहीं देता है जितना कि हम किसी के घर से लेकर मनी प्लांट को लगाते हैं। खासकर उस व्यक्ति के घर से लाना चाहिए जिस घर में तरक्की हो रही हो, जो कि आपके परिवार में अड़ोस पड़ोस में ऐसे घर से ले जहां पर तरक्की हो रही हो, न कि उनके घर में निर्धनता हो। इस प्रकार मनी प्लांट को लेते समय इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए ताकि आपके परिवारजनों में आपस में प्रेम बना रहे और ऐसा बिल्कुल भी न करें कि हमें चोरी करके लाना पड़े, जैसा कि हम असल में सुनते हुए आ रहे हैं, क्योंकि चोरी करना हर रूप में गलत ही माना जाता है। वास्तव में भी इसका कहीं भी वर्णन नहीं किया गया है कि मनी प्लांट को आप चोरी करके लगाएं। ऐसी कोई भी वस्तु जो चोरी करके लाई जाती है वो हमारे भाग्य को बदल नहीं सकती। प्रिय दोस्तों, आपको मनी प्लांट को बुधवार के दिन ही घर में लगाना चाहिए तथा मनी प्लांट के घर के दक्षिण पूर्व के कोने में ही लगाना चाहिए। इस दिशा को बहुत ही अच्छा माना गया है, क्योंकि दोस्तों जो दक्षिण पूर्व की दिशा में जो देवता होते हैं वो गणेश जी होते हैं और इस दिशा को जो प्रतिनिधित्व है वो शुक्र करते हैं और शुक्र ग्रह धन और सुख समृद्धि का ग्रह माना जाता है। अगर इस दिशा में मनी प्लांट लगाते हैं तो जैसे जैसे मनी प्लांट की वृद्धि होती है वैसे वैसे ही आपके घर में धन संपदा और सुख शांति की वृद्धि होती चली जाती है।
इसके अलावा मनी प्लांट को किसी भी दिशा में नहीं लगाना चाहिए और आपको बता दें कि मनी प्लांट को कभी भी बेडरूम में नहीं लगाना चाहिए। आप इसे बालकनी या फिर छत पर लगा सकते हैं। आप चाहें तो इसे घर के आंगन में भी लगा सकते हैं। अब आपको मनी प्लांट से जुड़े हुए कई असरदार प्रयोग हैं जो बताता हूँ। सबसे ज़्यादा जो असरदार प्रयोग है वो है अगर आपको व्यापार में कुछ लाभ नहीं हो रहा या आप लंबे समय से नौकरी की तलाश में हैं, आपके जीवन में धन की वृद्धि नहीं हो पा रही, तरक्की रुकी हुई है, तो ध्यान से सुनिएगा, आप इसे कभी भी कर सकते हैं। आपके घर में नीले रंग का बोतल होता है, इसमें पानी भर लें और इसमें मनी प्लांट को लगा लें और इसको अपने घर के आंगन में रख दें। जैसे जैसे मनी प्लांट बढ़ने लगेगा वैसे वैसे आपको नए अवसर मिलने लगेंगे, जिससे आपका व्यापार तेज़ी से बढ़ेगा। एक बात और ध्यान दें कि मनी प्लांट जो है नीचे की तरफ ना बढ़े, मनी प्लांट को हमेशा ऊपर की ओर बढ़ने दें। उसे इस तरह से लगाएं कि वो ऊपर की ओर बढ़े, किसी के सहारे आप उसे लगा सकते हैं और ऊपर बढ़ने के लिए किसी धागे से आप बांध सकते हैं। इससे आपके भाग्य को नई ऊंचाइयों तक ले जाने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। जितनी तेज़ी से मनी प्लांट बढ़ेगा उतनी ही तेज़ी से आपका भाग्य उदय होगा। तो दोस्तों, ये थी मनी प्लांट से जुड़ी कुछ जानकारियाँ। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए।